इस वीडियो में हम आपको ओस्टवाल्ड विधि से नाइट्रिक अम्ल यानी एच एन ओ थ्री कैसे बनाएंगे, इसकी विधि का सचित्र वर्णन के बारे में हम बताएंगे आपको। और साथ में इसका जो है आपको सचित्र वर्णन, देखिए सचित्र वर्णन के बारे में बताएंगे कि कैसे यह नाइट्रिक अम्ल बनता है। और यह बोर्ड के एग्ज़ाम के लिए यह बहुत ही इम्पोर्टेंट है क्योंकि यह हर साल एग्ज़ाम में पूछा जाता है। तो आज इसी के बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए देखिए क्या ओस्टवाल्ड विधि द्वारा एच एन ओ थ्री के निर्माण की विधि का सचित्र वर्णन कीजिए। और यह बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, यह लगभग हर साल एग्जाम में आता है। तो चलिए आप पहले प्रश्न उत्तर लिखेंगे। यदि यहाँ प्रश्न उत्तर एक है तो आप यहाँ एक लिखेंगे, पाँच है तो पाँच लिखेंगे। चलिए देखिए ओस्टवाल्ड विधि हेडिंग डालेंगे आप, ओस्टवाल्ड विधि से नाइट्रिक अम्ल का निर्माण। तो पहले इस विधि में अमोनिया तथा वायु के मिश्रण को प्लेटिनम उत्प्रेरक की उपस्थिति में सात सौ से आठ सौ डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर गर्म करते हैं। देखिए ओस्टवाल्ड विधि में हम अमोनिया और ऑक्सीजन के मिश्रण को प्लेटिनम उत्प्रेरक की उपस्थिति में सात सौ से आठ सौ डिग्री सेंटीग्रेड पर गर्म करते हैं, तब हमको नाइट्रिक ऑक्साइड मिलती है और यह हाइड्रोजन एच टू ओ जो आपका बाहर निकलता है। अभी आपको हम फिगर के साथ इसका बताएंगे। फिर इस नाइट्रिक ऑक्साइड को हम फिर नाइट्रिक ऑक्साइड का वायु की ऑक्सीजन द्वारा नाइट्रोजन डाइऑक्साइड में ऑक्सीकरण करके इसे जल में अवशोषित करने पर नाइट्रिक अम्ल बनता है। जो हमारा नाइट्रिक अम्ल बना, नाइट्रिक ऑक्साइड बना हुआ है, इसको हम फिर ऑक्सीजन के, वायु के ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट कराएंगे, रिएक्ट कराएंगे तब हमको नाइट्रोजन डाइऑक्साइड मिलता है। यह देखिए यह नाइट्रिक ऑक्साइड है, यही वाला नाइट्रिक ऑक्साइड है। इसको हम वायु ऑक्सीजन ओ टू, ओ टू के साथ रिएक्ट कराएंगे तो हमको नाइट्रोजन डाइऑक्साइड मिलता है। फिर यह नाइट्रोजन डाइऑक्साइड को हम नाइट्रोजन डाइऑक्साइड को देखिए यहाँ पर यह नाइट्रोजन डाइऑक्साइड है, इसको फिर हम एच टू ओ के साथ रिएक्ट कराते हैं तब हमको नाइट्रिक एसिड, नाइट्रिक एसिड मिलता है और नाइट्रस अम्ल भी बनता है। इस नाइट्रस अम्ल को, जो नाइट्रस अम्ल से भी हम जो नाइट्रिक एसिड होता है उसको भी निकाल लेते हैं। देखिए यह नाइट्रस अम्ल है, इसको तीन मोल करके यहाँ पर हमने नाइट्रस अम्ल से भी एच एन ओ थ्री यानी nitric acid निकाल लिया और नाइट्रोजन और <clears throat> नाइट्रिक ऑक्साइड और एच टू ओ। देखिए इस विधि में पहले विधि अब इसकी हमने पहले कि इसका केमिकल रिएक्शन लिखा, फिर विधि, फिर फिगर। ऐसे आप एग्जाम में लिखेंगे तो आपको पूरे नंबर मिलेंगे। देखिए विधि में, इस विधि में अमोनिया तथा वायु को एक अनुपात नौ, एक संबंध नौ में लेते हैं के मिश्रण को 700 से 800 डिग्री सेंटीग्रेड पर प्लेटिनम उत्प्रेरक की उपस्थिति में गर्म करते हैं। कहाँ गर्म करते हैं? जहाँ उत्प्रेरक कक्ष में गर्म करते हैं। फिर 95% अमोनिया का वायु द्वारा नाइट्रिक ऑक्साइड में ऑक्सीकरण हो जाता है। देखिए हमने जो अमोनिया लिया था, अमोनिया लिया था, इसको वायु के साथ गर्म करते हैं तो यह अमोनिया जो है ऑक्सीकृत हो जाती है किसमें? नाइट्रिक ऑक्साइड में। वही हमने आपको बताया, जो अमोनिया है पूरा वायु का, अमोनिया का वायु द्वारा नाइट्रिक ऑक्साइड में ऑक्सीकरण हो जाता है, उत, उत, ऑक्सीकरण हो जाता है। देखिए हम आपको ले चलते हैं फिगर में। अब यहाँ पर देखिए यह आपका फिगर है। यहाँ पर हम एन एच थ्री और वायु को लेते हैं, अमोनिया और वायु को लेते हैं, इसको यहाँ से ले जाते हैं और यहाँ यह उत्प्रेरक कक्ष है, इसमें ले जाते हैं और इसको उत्प्रेरक कक्ष में 700 से 800 डिग्री सेंटीग्रेड पर गर्म करते हैं। जब गर्म करते हैं तो उसके बाद देखिए क्या है, गर्म करते हैं तो उत्प्रेरक कक्ष से उत्प्रेरक कक्ष से निकलने वाली गैस व निकलने वाली गैसों गैसों देखिए जो उत्प्रेरक कक्ष से जो गैस निकलती है, यह आपका उत्प्रेरक कक्ष है, इस कक्ष से जो गैस निकलती है, जब हम नाइट्रोजन, अमोनिया और वायु का वायु को गर्म करते हैं इसमें उत्प्रेरक कक्ष में, तब हमको यहाँ से नाइट नाइट्रिक ऑक्साइड गैस निकलती है। उत्प्रेरक कक्ष से निकलने वाली गैसों को निकलने वाली गैसों को ऑक्सीकरण टावर में प्रवाहित करते हैं। तो जो गैस निकलती है, जो यह एन ओ टू गैस निकलती है उत्प्रेरक कक्ष से, इसको हम ऑक्सीकरण टावर में ले जाते हैं। ऑक्सीकरण टावर ले जाते हैं। यह आपका जो है ऑक्सीकरण टावर है, ऑक्सीकरण टावर में ले जाते हैं, जहां नाइट्रिक ऑक्साइड को वायु की ऑक्सीजन द्वारा नाइट्रोजन डाइऑक्साइड में ऑक्सीकृत हो जाता है। देखिए यहाँ पर हम जब ऑक्सीकारक टावर में ले जाते हैं तो देखिए यह एन ओ टू, यह N O two nitric oxide है, इसका ऑक्सीडेशन हो जाता है, मतलब ऑक्सीकरण हो जाता है किसमें, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड एन ओ टू में हो जाता है। इसके बाद देखिए नाइट्रोजन डाइऑक्साइड ऑक्साइड में ऑक्सीकृत हो जाता है, हो जाती है। इसके बाद एन ओ टू को अवशोषण टावर में ले जाते हैं। देखिए यह नाइट्रोजन डाइऑक्साइड बन गई एन ओ टू, फिर इसको हम कहाँ जाते हैं, अवशोषण, अवशोषित टावर में ले जाते हैं। अवशोषित टावर में ले जाते हैं तो यहाँ से जो है एच, एच टू ओ, यहाँ से हम पानी का स्प्रे करते हैं, पानी का स्प्रे करते हैं तो जो और जो ये नाइट्रोजन डाइऑक्साइड बनी थी यहाँ पर यह अवशोषित टावर में ले जाते हैं इसको, और यहाँ से एच टू ओ जल का हम, हमने बताया कि नाइट्रोजन डाइऑक्साइड को अवशोषित टावर में ले जाते हैं। यहाँ एन ओ टू गैस को जल द्वारा अवशोषित होकर नाइट्रिक अम्ल बनाती है। तो यहाँ से नाइट्रोजन डाइऑक्साइड को हम ले जाएंगे और यहाँ से जल आपका इस, इसमें से यह क्या है, क्वार्ट्स पत्थर के टुकड़े हैं, इसमें से आपका जल होकर आएगा और यह एन ओ टू के साथ रिएक्ट करेगा। हमने आपको बताया था। देखिए यह N O two nitrogen dioxide के साथ रिएक्ट करेगा और H N O three nitric अम्ल बनाएगा। वही हम यहाँ आपको बता रहे हैं कि नाइट्रोजन डाइऑक्साइड आएगा और एच टू ओ के साथ रिएक्ट करेगा और हमारा एच एन ओ थ्री बन जाएगा, बन जाएगा और यही एच एन ओ थ्री यहाँ, यहाँ से नल है, यहाँ से आपका बाहर निकलेगा। यह सब आपका इससे एन ओ टू यहाँ रिएक्ट किया और यह पानी, यह नाइट्रोजन डाइऑक्साइड और यह एच टू ओ रिएक्ट करते हैं। यहाँ पर देखिए ये आपका नाइ-, नाइट्रिक अम्ल बन गया है, इस नल के द्वारा बाहर निकलता है। यहाँ पर एक कंटेनर ले लीजिए आप, यहाँ पर आपका नाइट्रिक अम्ल बन गया। और आप फिगर का नाम लिख लीजिए, ओस्टवाल्ड विधि से नाइट्रिक अम्ल एच एच एन ओ थ्री, यह आपका एच एन ओ थ्री अम्ल का निर्माण या नाइट्रिक अम्ल का निर्माण। तो फ्रेंड्स यदि आपको वीडियो समझ में आए तो एक बार लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको हम दिखा दें आप कैसे लिखेंगे नोट्स। तो आप पहले ऐसे हेडिंग डालेंगे और पहले आप केमिकल रिएक्शन लिखेंगे, मतलब रासायनिक रिएक्शन लिखेंगे, उसके समीकरण, फिर विधि लिखेंगे, फिर उसके बाद आप, उसके बाद फिर आप क्या लिखेंगे, या फिगर बनाएंगे। बस आपको इतने में पाँच मार्क्स मिल जाएंगे। चलिए, thank you.